एक जमींदार के लिए उसके कुछ किसान एक भुना हुआ मुर्गा और एक बोतल फल का रस ले आए। जमींदार ने अपने नौकर को बुलाकर चीजें उनके घर ले जाने को कहा।
देखो, उस कपड़े में ज़िंदा चिड़िया है और बोतल में जहर है। खबरदार, जो रास्ते में उस कपड़े को हटाया, क्योंकि अगर तुमने ऐसा किया तो चिड़िया उड़ जाएगी। और बोतल सूंघ भी ली तो तुम मर जाओगे। समझे?
नौकर भी अपने मालिक को खूब पहचानता था। उसने एक आरामदेह कोना ढूंढा और बैठकर भुना मुर्गा खा गया। उसने बोतल में जो रस था वो भी सारा पी डाला, एक बूंद भी नहीं छोड़ा। उधर जमींदार भोजन के समय घर पहुँचा और पत्नी से भोजन परोसने को कहा। उसकी पत्नी ने कहा,
जरा देर ठहरो, खाना अभी तैयार नहीं है।
मैंने जो मुर्गा और रस की बोतल नौकर के हाथ वही दे दो। वही काफ़ी है।
उसके गुस्से की सीमा न रही जब उसकी पत्नी ने बताया कि नौकर तो सुबह का गया, अभी तक लौटा ही नहीं। बिना कुछ बोले गुस्से से भरा जमींदार अपने काम की जगह वापस गया तो देखा नौकर तान कर सो रहा है। उसने उसे लात मारकर जगाया और किसान द्वारा लाई गई भेंट के बारे में पूछा।
मालिक, मैं घर जा रहा था तो इतने ज़ोर की हवा चली कि चिड़िया के ऊपर ढका कपड़ा उड़ गया और जैसा आपने कहा था, वो भी उड़ गई। मुझको बहुत डर लगा कि आप सज़ा देंगे और मैंने बचने के लिए बोतल में जो जहर था वो पी लिया। और अब यहाँ लेटा लेटा मौत के आने का इंतज़ार कर रहा था।